ठीक है? जब कोई व्यक्ति कैसा है, जब कोई व्यक्ति गुड है, ठीक है, जब कोई व्यक्ति गुड है तो उसके पास क्या है? गुडनेस है, तो गुडनेस नाउन हो गई। जब कोई व्यक्ति बैड है तो उसके पास क्या है? बैडनेस है, तो बैडनेस क्या हो गई? नाउन हो गई। जब कोई व्यक्ति इंटेलिजेंट है तो उसके पास में क्या है? इंटेलिजेंस है, इंटेलिजेंस क्या हो गई? नाउन हो गई। जब कोई व्यक्ति डल है तो उसके पास क्या है? डलनेस है, तो डलनेस क्या हो गई? नाउन हो गई। जब कोई व्यक्ति स्मार्ट है तो उसके पास क्या है? इट्स स्मार्टनेस है, तो स्मार्टनेस क्या हो गई? नाउन। जब कोई व्यक्ति क्रिएटिव है तो उसके पास क्या है? क्रिएटिवनेस नहीं होता, क्रिएटिविटी होता है। नहीं तो जनरली माइंड के अंदर एक ही चीज आती है, सब में नेस लगाओ नाउन बनाओ, ऐसा नहीं है। क्रिएटिव का नाउन होता है क्रिएटिविटी। स्पिरिचुअल जब कोई बुक है तो वो बुक जो है उसमें स्पिरिचुअलिटी है, उसके अंदर क्या है? स्पिरिचुअलिटी। तो ये जो स्पिरिचुअलिटी आपका होता है, स्पिरिचुअलिटी आपका जो है स्पिरिचुअल से बना है, है ना। स्पिरिचुअल का मतलब होता है आध्यात्मिक, और स्पिरिचुअलिटी मतलब होता है आध्यात्मिकता। ऐसे रिलीजियस मतलब होता है धार्मिक, और रिलीजन मतलब होता है धर्म, ठीक है। तो रिलीजन से ही रिलीजियस बना है, ठीक है। ऐसे कॉस्टली मतलब होता है महँगा, और कॉस्ट मतलब होता है कीमत, कीमती और कीमत। चीप मतलब होता है सस्ता और चीपनेस, सस्तापन, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हम लोगों ने by using adjectives we have created nouns, you know. So this technique is called formation of words. अब आपको क्या करना है, इन सारे के सारे एडजेक्टिव्स के साथ में एलवाई लगा देना है। जब आप इन सारे के सारे एडजेक्टिव्स के साथ में एलवाई अप्लाई करोगे तो आपका ये जो नया वर्ड बनेगा दैट वुड बी एडवर्ब। ये आपका एक एडवर्ब होगा। जैसे देखो एग्जाम्पल के तौर पर गुड में एलवाई लगाया तो गुडली नहीं बनता, वेल बनता है, W E double L well. ऐसे ही बैड में एलवाई लगाया तो क्या बना? बैडली। इंटेलिजेंट में एलवाई लगाया तो क्या बना? इंटेलिजेंटली। डल में आपने एलवाई लगा के डली नहीं बनाते हम, ठीक है, because this does not exist, तो इसको हम इग्नोर कर रहे हैं। स्मार्ट में एलवाई लगाकर आप स्मार्टली बना सकते हैं। मैंने कहा थोड़ा स्मार्टली सोचो, थिंक स्मार्टली, थोड़ा स्मार्टली बोलो, स्पीक स्मार्टली। क्रिएटिव में एलवाई लगाओगे क्रिएटिवली बनाओगे। स्पिरिचुअल में एलवाई लगाओगे स्पिरिचुअली बनाओगे। रिलीजियस में एलवाई लगाओगे रिलीजियसली बनाओगे। कॉस्टली में एलवाई नहीं लगेगा, ऑलरेडी लगाया। चीप में एलवाई लगाओगे चीपली। तो कुछ के नहीं बनते, इस चीज का ध्यान देना है। और कुछ के बहुत ज्यादा चेंज हो जाते हैं। जैसे देखो गुड का एडजेक्टिव क्या बना? वेल।
गुड का क्या बना? वेल, पूरे चेंज हो गया। तो ये भी थोड़ा ध्यान देने वाला विषय है कि कुछ जो है कंप्लीटली चेंज हो जाता है। तो जो कंप्लीटली चेंज हो रहा है, हमको ध्यान देना है कि कौन कौन से कंप्लीटली चेंज हो रहा है, राइट, और उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को इन चीजों को वर्क करवाना है। तो ये था आप लोगों का सब। इसके बाद वर्ब की बात करें तो वर्ब को आप मेक और बी लगाकर बनाते हैं। मेक और बी के बाद में एडजेक्टिव अप्लाई करो। जैसे मैंने कहा make intelligent be intelligent, make creative be creative, make smart be smart, है ना। तो इस तरीके से make bad be bad, make bad be bad. तो मेक का बैड का मतलब क्या हो जाएगा? बुरा बनाना, और बी बैड का मतलब हो जाएगा बुरा होना, है ना। छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनकी मदद से आप नए नए वर्ड्स क्रिएट करते हैं। तो ये सारे नाउन हो गए, ये सारे एडजेक्टिव्स हो गए, ये सारे एडवर्ब्स हो गए, और जो इधर आप बनाओगे मेक और बी लगाकर वो आपके वर्ब हो जाएगी। जैसे मैंने कहा मेक स्मार्ट, तो दो वर्ब बनेगी इसकी, एक बनेगी टू मेक स्मार्ट और एक बनेगी टू बी स्मार्ट। याद रखना टू बी और टू मेक ये दोनों को एडजेक्टिव के साथ लगा जाता है, और अगर हैव लगाते हैं तो टू हैव स्मार्टनेस होता है, ठीक है। हैव के साथ में नाउन लगता है, ये ध्यान देना। जैसे मैंने कहा तुम्हारे पास स्मार्टनेस होनी चाहिए, यू शुड हैव, ध्यान देना, यू शुड हैव स्मार्टनेस. तो आप देख सकते हैं यहां पर हैव के बाद हमने स्मार्टनेस, लेकिन जब मैंने कहा कि तुम्हें स्मार्ट होना चाहिए तो यू शुड बी स्मार्ट. अच्छा, स्मार्ट को बहुत सारे लोग चेहरे से स्मार्ट समझते हैं। स्मार्ट मतलब the one who is smart with brain, जो दिमाग से स्मार्ट होता है उसको कहते हैं स्मार्ट, है ना। So you should be smart, है ना, यू शुड बी स्मार्ट, इस तरीके से। और मैंने कहा यह टेक्निक आपको स्मार्ट बना देगी, this technique will make you smart. आप देख सकते हैं this technique will make you smart. Her citizen चाहता है कि उसका शहर जो है स्मार्ट बने, ठीक है। Every citizen wants to make his city smart, you know. तो इस तरीके से मेक सिटी स्मार्ट मतलब शहर को स्मार्ट बनाना, है ना, स्मार्ट सिटी। चलिए अब मुझे आप बताएं कि क्या आपके दिमाग में चीजें क्लियर हो रही हैं, how the things are working, ठीक है, क्योंकि इनको समझना is not a big deal. सबसे बड़ी बात होती है इनको प्रैक्टिकली यूज करना, और इनको प्रैक्टिकली यूज करने के लिए आपको लगती है मल्टीपल टाइम practice. जब आप ज्यादा से ज्यादा practice करते हो, अच्छे से अच्छा सेंटेंस मेकिंग पर फोकस करते हो, देन थिंग्स लुक इजी, तो चीजें आसान हो जाती है, चीजों को समझना आसान हो जाता है, ठीक है ना। ये नाउन है और नाउन से आपके एडजेक्टिव्स बने हैं। आप देख सकते हैं कि यहां पर लिखा है बोर्ड पर क्राइम, क्राइम से बना है क्रिमिनल, ठीक है।
चलिए, क्राइम से क्या बना है? क्रिमिनल। देखो इधर, क्राइम से क्या बना है? क्रिमिनल, है ना। दूसरा सीरीज, सीरीज मतलब होती है श्रृंखला, और सीरीज से ही बना है सीरियल, श्रृंखलाबद्ध, है ना। इसके बाद नेक्स्ट है सेंसेस, सेंसेस मतलब होता है समझ, और सेंसेस से बना है सेंसिबल, सेंसिबल मतलब होता है समझदार। ऐसे नेक्स्ट है आपका एंजाइटी, एंजाइटी मतलब होती है चिंता, और एंजाइटी से बना है एंशियस, उत्सुक, एक्साइटेड, चिंतित, इसको चिंतित भी कहते हैं। इकोनॉमी मतलब होता है अर्थ, और इकोनॉमिकल मतलब होता है आर्थिक। बॉदर मतलब होता है चिंता, परेशानी, दिक्कत, या किसी को तंग करना भी बॉदर होता है। बॉदरसम मतलब होता है दुखदाई, ऐसी चीज जो आपको दिक्कत दे, परेशानी दे। ट्रबलसम भी वही होता है, बॉदरसम भी वही होता है, प्रॉब्लमेटिक भी वही होता है। तो प्रॉब्लमेटिक, बॉदरसम, ट्रबलसम, तीनों का मतलब होता है दुखदाई, परेशान करने वाला, दिक्कत देने वाला। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग रहते हैं ऐसे। ब्राइब मतलब होता है रिश्वत, एंड ब्राइबेबल मतलब रिश्वत देने योग्य, है ना। तो दिस इज एबल लगाकर हमने उसमें ए, कोई चीज के योग्य उसको बताया है, है ना। ऐसे देखो चीयर, चीयर मतलब होती है प्रसन्नता, एंड चीयरफुल मतलब होता है प्रसन्नतादायक। तो ये आपको एक बार सबको पढ़ने हैं, ठीक है। This is for the reading only, ये आपको सबको पढ़ने हैं। मैं आपको पेज नंबर बता देता हूं किस पर दिया है ये, पेज नंबर 106 पर कंटेंट है, नोट कर लो सब। और ये जो है पेज नंबर 107 तक भी गया है। तो आप देख सकते हैं गारंटी मतलब होती है जमानत, और गारंटीड मतलब होता है जिम्मा लिया हुआ, किसी चीज का जिम्मा आप लेते हैं, गारंटीड। मैंने कहा this is the guaranteed course, मतलब इस कोर्स के अंदर गारंटी है, फिर ऐसे। तो ये सारे के सारे आपको पढ़ने हैं। एक तो ये है आपका, इसके बाद में एक आपको इधर नीचे मिलेगा एडजेक्टिव में एलवा लगाकर एडवर्ब बनाई जाती है। ये रही आपकी एडवर्ब और ये रहा आपका एडजेक्टिव। अब आप चाहें तो इससे नाउन बना सकते हैं। मैंने कहा कि चलो एक काम करो, आप इससे नाउन भी बनाओ। तो आप कैसे बनाओगे नाउन? आओ बनाते हैं। क्लेवर का नाउन क्या होगा बोलो तो, यहां एक कॉलम अलग से बना लेते हैं। नाउन, इसमें नाउन आ जाएंगे, ये एडजेक्टिव आ गया है, यहां एडवर्ब आ गया। चलो क्लेवर का नाउन बोलो जरा फटाफट फास्ट। क्लेवरनेस। वाइज का नाउन बोलो, विजडम। वाइजनेस नहीं होगा, विजडम होगा। काइंड का नाउन बोलो, काइंडनेस। फुलिश का नाउन बोलो, फूल। फूल मतलब होता मूर्ख, और फुलिश मतलब होता मूर्खतापूर्ण। दोनों में अंतर है, फूल नाउन और फुलिश एडजेक्टिव है। क्विक से बना है क्विकनेस, ऑनेस्ट से बना है ऑनेस्टी, ब्रेव से बना है ब्रेवरी, ब्यूटीफुल से बना है ब्यूटी, है ना। तो ये सारे के सारे वर्ड्स की अहमियत को समझो किस तरीके से आपके वर्क कर रहे हैं।
और ये जो है cleverly, wisely, kindly, foolishly, quickly, honestly, bravely, beautifully, busily, ये सारे के सारे वर्ड आपके क्या हैं? एडवर्ब हैं। तो ये आपके एडजेक्टिव्स हो गए और ये आपके एडवर्ब्स हो गए। तो एडजेक्टिव्स और एडवर्ब्स दोनों की अपनी अलग-अलग इंपॉर्टेंस है, दोनों की अपनी अलग-अलग महत्ता है और दोनों को हमें समझ के चलना पड़ेगा।